पहलो फ्रेंड्स वेलकम बैक टो अर्चानल दीसी दक्षे भारगाव आज इस वीडियो में लॉक्डवर्ण में मैंने जो स्केचेज बनाये थे उसके बारे में बात करूंगा यह जो आर्टवर्ण से यहाप पर लगा के रखे हैं उसके बारे में बात करूंगा यह जो करोन करने आफिशनुन में पार्टीशिपेट किया दा उसके बारे में आपको बताओंगा इस वीडियो में स्टार्ट करते हैं गनेजी के स्केचिंग से जो यह स्केच है मैंने सिंगल पेंसिल से पूरा स्केच बनाया था और यह काफी प्यारा बना था मुझे बहुत सारे में था और लोगडान में मैंने online competition में पांटिसिपेट जब किया था तब मैंने ये नरंद रोदी जी का sketch मैंने दिया था उसमें तो उसमें मुझे मेरी इस प्राइज भी मिला था आमिता बच्चीन जी का sketch मैंने बनाया था और सौमी कानें जी का बी मैंने sketch बना था इन दोनों के में वीडियो नी बना पाया था तो इसको मैंने मेरे पेज पर अपलोड किया था और इस्टाग्राम पर मैंने डाला था तो अक्षे भार को आट्स करके मेरा पेज है उसमें में रिसेंट जो भी वर करतों मैं अपलोड कर देता हूँ और यह जो पूंद्धभवन का स्केश था उसमें वह काफ़ी रियलिस्टिक बनाने के मैं लोडा कोशिश के था और बात करेंगे करे मिनाटी की के मैंने बनाये थे उसमेंसे एक स्केश नमे को उसके बाद जो केरला में इंसिडन्स हुआ था जो प्रेगनेंट हाती था एलेफैंट वो डेथ हो थी उसकी तो उसके लिए मैंने छोटा सा ट्रिब्यूट था उसके बाद मैंने मेरे चैनल पर जो बीगिनर्स से उनके लिए वह एक सेप्रेट प्लेइस्ट बनाई है अपलोड करते रहता हूँ करोना वायरस अवर्नेस के उपर मैंने यह ड्राइंग बनाई थी जिसमें भी काफी सारी डिटेलिंग्स थी उसमें भी बहुत टाइम लगा था जो फोटो काफी वायरल होई थी उसका यह मैंने सकेज बनाया था यह जो आप देख रहे हैं उसमे मेरा इंस्टाग्राम के आडिया आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी और जो भी मैं वर्क करता हूँ उसका वीडियो आप देखने के लिए मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर दिजे थैंक यू झाल